स्वागत है आप सभी का दीयो किचन में आज हम बनाने जा रहे हैं बचे हुए चावल से फ्राई राइस ओके आप चावल बना भी सकते हैं या तो बचे हुए चावल से भी बना सकते हैं और मैंने दो प्याश के टुक्रे लिए हैं पतले पतले और एक टमाटर के टूक्रे लिए है और धनिया और 45-5 हडी मिश कटा हुआ हल्दी, आदा चमच उर आदा चमच नमक यहां पर गर्म होने में थोड़ा सा सर्सौ दे दिया है अब उन्हें थोड़ी देर के लिए होने दीजिए यहां पर दोखिए यह फूजी तरह से हो जाए तो अब इसमें मैं अब इसमें हरी मीज डाल दूँगी अब इसमें मैंने प्याज डाल दिये हैं दो कटे हुए बारिक कटे हुए प्याज अब इसे अच्छे तड़ा पूरी तड़ा मिलाज दीजिए के दोस्तों सुनेरा कलर आ गया है अब इसमें मैं थोड़ा कटा हुआ टमाटर डाल देते हुए एक मिनिट कटा हुआ टमाटर अच्छी तरह से इसमें मिलाये यह मैं ने अच्छी तरह इसे भून लिया है अब देखिए मैं इसमें चावल गिराने वाली यह मेने चावल गिरा दिया है अब यह में चावल को अच्छी तरह से मिश्च कर लूँगी सारे को अच्छी तरह से मिला लिया है मैने अब इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर दे दूंगी और स्वाहद अनुसार मैं नमक इसमें डाल दी हूं अब इसे दो बार चला लेंगे अच्छी तरह और इसे थोड़ी देर के लिए धीमियाश करके छोड़ देंगे अब इसमें मैंने धन्या का पत्ता डाल दिया है जो कटा हुआ था अब इसे अच्छी तरह से मिला दीजिए थोड़ी से और मैंने आप क्यास का फ्लेम आफ कर दिया देखिया यह हमारा बनके तयार हो चुका है चट पता राइस प्रैंक तयार है आप इसे अब सर्फ कर सकते मैंने अब सर्फ कर चुकी हूँ और दोस्तों यास से लाइक शेर सब्सक्राइब करना मत भूलिए दियो की जन तैंक यू बाई